Hello viewers, welcome back to our YouTube channel. I am Alia Sibtain from Universities Page Visa Consultant और मैं आई हूँ आपके साथ एक और नई वीडियो के साथ। आज की इस वीडियो में हम जिस कंट्री को डिस्कस करने वाले हैं वो है मेरी मोस्ट फेवरेट कंट्री। आपको थंबनेल से आइडिया तो हो गया होगा। सो yes yes, आज हम जिस कंट्री के स्टडी वीज़ा को देखने जा रहे हैं वो है साउथ कोरिया। साउथ कोरिया में कौन सी ऐसी टॉप रैंकिंग यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनको आप टारगेट कर सकते हैं और उनमें आपकी क्या एवरेज ट्यूशन फीस हो सकती है। मोर ओवर यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई करने का आपका क्या एप्लीकेशन प्रोसेस है और आप साउथ कोरिया में बिल्कुल फ्री पढ़ना चाहते हैं तो कौन सी ऐसी स्कॉलरशिप्स हैं जिनको आप टारगेट कर सकते हैं। तो हम इन सब चीज़ों को डिस्कस करने वाले हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब कर लें for more videos. So viewers, South Korea एक ईस्ट एशियन कंट्री है। यहाँ की पॉपुलेशन 52 मिलियन के करीब है। यहाँ की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो कोरियन है और करेंसी कोरियन वॉन यूज़ की जाती है। कोरिया की capital and largest city Seoul है और इसके अलावा भी बहुत सी सिटीज़ हैं जो कि फेमस हैं। कोरिया एक बहुत ही हाई डेवलप्ड कंट्री है। यहाँ का म्यूजिक पूरी दुनिया में बहुत ज़्यादा जाना जाता है और यहाँ का कल्चर भी बहुत ज़्यादा फेमस है। एजुकेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो कोरिया की यूनिवर्सिटीज़ में नेशनल्स और इंटरनेशनल्स दोनों को ही वर्ल्ड क्लास एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है। तो इंटरनेशनल्स के लिए भी कोरिया एक बहुत ही अच्छी डेस्टिनेशन साबित हो सकती है। साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, मैथमेटिक्स, ये सब फील्ड यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा फेमस है जिनको हम स्टेम फील्ड्स भी कहते हैं और इनमें आपको वैरायटी ऑफ प्रोग्राम्स मिल जाते हैं और मज़े की बात इन सब में आपको रिसर्च भी करवाई जाती है। कोरिया में बहुत सारी फेमस और टॉप रैंकिंग यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनमें आ जाती है Seoul National University, Yonsei University, KAIST University, Korea University. ये सब तो वो यूनिवर्सिटीज़ थी जो कि क्यूएस में टॉप हंड्रेड की लिस्ट में आई थी। इसके अलावा भी कोरिया में बहुत सी टॉप रैंकिंग यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनको आप टारगेट कर सकते हैं। एक और इंटरेस्टिंग बात, इन सब यूनिवर्सिटीज़ की कंपनीज़ के साथ लिंक्स होते हैं तो आपकी डिग्री के दौरान ही आपको इंटर्नशिप्स ऑफर की जाती हैं ताकि आपकी डिग्री की कंप्लीशन से पहले ही आपके पास एक्सपीरियंस आ जाए। अब चेक कर लेते हैं कि कोरिया की यूनिवर्सिटीज़ में आपकी क्या ट्यूशन फीस हो सकती है। तो वो टोटली आपके सिलेक्टेड प्रोग्राम के ऊपर डिपेंड कर रहा होता है। अगर आप बैचलर्स में अप्लाई करें तो आपकी tuition fees two thousand dollars per semester से स्टार्ट होती है। अगर आप मास्टर्स के प्रोग्राम में अप्लाई करते हैं तो वो फाइव थाउजेंड डॉलर्स तक जा सकती है। ये एक एवरेज ट्यूशन फीस थी। अगर आप किसी चीप यूनिवर्सिटी को टारगेट करते हैं तो उसमें आपकी ट्यूशन फीस और ज़्यादा कम हो सकती है। और जैसे कि मैंने स्टार्ट में बताया था कि आप कोरिया में बिल्कुल फ्री भी पढ़ सकते हैं, तो देख लेते हैं कि कौन सी ऐसी स्कॉलरशिप्स हैं जिनको आप टारगेट कर सकते हैं, जिनमें सबसे पहले आ जाती है जी के स्कॉलरशिप जो कि कोरिया की गवर्नमेंट की तरफ से फुल्ली फंडेड है। इसमें आपको मंथली थाउजेंड डॉलर्स तक का स्टाइपेंड दिया जाता है, फ्री अकोमोडेशन प्रोवाइड की जाती है, फ्री मील फैसिलिटीज़ दी जाती हैं और इसके अलावा भी इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। आपकी जो मिनिमम परसेंटेज है वो एटी परसेंट होनी चाहिए, तो तब आप इस स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल होते हैं। आप यूनिवर्सिटी के थ्रू भी अप्लाई कर सकते हैं, आप एम्बेसी के थ्रू भी अप्लाई कर सकते हैं। हमने इस स्कॉलरशिप पर डिटेल में वीडियो बनाई हुई है, आप हमारे चैनल पर जाके गो थ्रू कर सकते हैं। सेकंड है कैश स्कॉलरशिप। ये भी कोरिया की यूनिवर्सिटी की तरफ से आपको प्रोवाइड की जा रही है और ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है क्योंकि इसमें अगर आपका सी जी पी थ्री है या थ्री पॉइंट थ्री है तो आप इस स्कॉलरशिप में अप्लाई कर सकते हैं। आप अगर बैचलर्स में अप्लाई करना चाहते हैं तो उसमें भी कर सकते हैं, अगर आप मास्टर्स में अप्लाई करना चाहते हैं स्कॉलरशिप के थ्रू तो आप उसमें भी कर सकते हैं। और स्कॉलरशिप में आपके सारे लिविंग एक्सपेंसेस कवर हो रहे होते हैं। थर्ड है कोरिया यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप, जो कि यूनिवर्सिटी की अपनी स्कॉलरशिप है और इसके थ्रू आप बैचलर्स के प्रोग्राम्स में अप्लाई कर सकते हैं। फर्स्ट टू सेमेस्टर्स तक आपकी totally tuition fees waived off हो जाती है और आपकी जो एडमिशन फ़ी होती है वो भी इसमें कवर हो रही होती है। अगर आपका C G P three point five है या उससे ज़्यादा है तो तब आप इस स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। हमने इन दोनों स्कॉलरशिप्स पर भी डिटेल में वीडियो बनाई हुई है, अगर आप हमारे चैनल पर जाएंगे तो आपको वहाँ पर मिल जाएंगी। तो ये तो तीन जो तीन स्कॉलरशिप्स मैंने आपको बताई हैं। इसके अलावा भी बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो कि इंटरनेशनल्स को स्कॉलरशिप प्रोवाइड कर रही हैं। वो आपके यूनिवर्सिटी के ऊपर भी डिपेंड कर रहा होता है। आप जिस भी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करना चाहते हैं आप उसको जाके चेकआउट करें, क्या पता आपको वहाँ पे भी स्कॉलरशिप प्रोवाइड की जा रही हो। कोरिया में अगर आप स्टडी वीज़ा पर आ रहे हैं तो आपको पर वीक 25 टू 30 आवर्स दिए जाते हैं। अगर आप पार्ट टाइम जॉब करना चाहते हैं अपनी स्टडीज़ के साथ साथ तो आप कर सकते हैं। Now let's check out the application process to apply in university. तो सबसे पहले तो आपने अपनी यूनिवर्सिटी को सिलेक्ट कर लेना है, अपने डॉक्यूमेंट्स को गैदर कर लेना है, जिसमें आपके आ जाते हैं एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स और ट्रांसक्रिप्ट्स, आपकी रिज्यूमे, पिक्चर्स, एक मोटिवेशन लेटर, दो रिकमेंडेशन लेटर्स, आपका एफ आर सी, आपका पुलिस क्रिमिनल सर्टिफिकेट, ये सब डॉक्यूमेंट्स आपने गैदर कर लेने हैं। और याद रहे जो आपके एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स हैं वो अटेस्टेड होने चाहिए। और जब आप अटेस्टेशन के लिए जा रहे होते हैं तो आपको कोई अपॉइंटमेंट बुक नहीं करनी पड़ती, आप डायरेक्ट एम्बेसी जा सकते हैं। Then after attestation आपने अपनी एप्लीकेशन को सबमिट कर देना है। Then university आपके डॉक्यूमेंट्स को, आपके एप्लीकेशन को असेस करती है और आपको एक एक्सेप्टेंस लेटर देती है। जब आपको एक्सेप्टेंस लेटर मिल जाता है तो उस पर मेंशन होता है कि आपने फ़ीस पे करनी है, then आपको फाइनल एक्सेप्टेंस लेटर मिलेगा। जब आप फ़ी पे कर देंगे तो आपको फाइनल एक्सेप्टेंस लेटर दे दिया जाएगा। उसके बाद आप अपना वीज़ा प्रोसेस स्टार्ट कर सकते हैं। कोरिया की यूनिवर्सिटीज़ में अगर आप अप्लाई करें तो आप 55 या 60 परसेंटेज पर अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर आप फुली फंडेड स्कॉलरशिप के थ्रू अप्लाई कर सकते हैं तो उसकी रिक्वायरमेंट्स ज़्यादा होती हैं, जो कि मैंने आपको बता दी हुई हैं कि आपको इतना सी जी पी रिक्वायर्ड होता है, इतनी परसेंटेज रिक्वायर्ड होती है। और अगर आइल्ट्स आपकी यूनिवर्सिटी रिक्वायर कर रही है तो आपको minimum 5.5 to 6 bands required होते हैं। 5.5 आपको बैचलर्स के लिए रिक्वायर्ड हो सकते हैं और 6 बैंड्स आपको मास्टर्स के लिए रिक्वायर्ड हो सकते हैं। इन सम केसेस आपका यूनिवर्सिटी की तरफ से इंटरव्यू भी कंडक्ट हो सकता है। अब आ जाते हैं अपने वीज़ा प्रोसेस के ऊपर। आपको फाइनल एक्सेप्टेंस लेटर आ गया यूनिवर्सिटी से, आप अपना वीज़ा फाइल करें। और वीज़ा में अप्लाई करने के लिए आपको जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड है उसमें आपके एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स आ जाते हैं, आपका पासपोर्ट, आपकी पिक्चर्स, आपकी बैंक स्टेटमेंट लास्ट सिक्स मंथ्स की जो कि thirteen to fifteen thousand dollars तक की होनी चाहिए, अकोमोडेशन का प्रूफ, फ्लाइट की रिजर्वेशन, आपका police character certificate, health certificate, Covid का सर्टिफिकेट, यूनिवर्सिटी का एक्सेप्टेंस लेटर और यूनिवर्सिटी को जो आपने फ़ीस पे की होती है उसकी रिसिप्ट भी साथ अटैच करनी होती है। और ये सब डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो कि आपको वीज़ा अप्लाई करने के लिए रिक्वायर्ड होते हैं। आपका जो वीज़ा है वो डी टू टाइप होता है, कोरिया स्टडी वीज़ा।
डॉक्यूमेंट सबमिट करने से पहले आपको अपॉइंटमेंट बुक करनी होती है। जो आपको जो भी टाइम स्लॉट मिला होता है उस पर आपने ये सारे डॉक्यूमेंट्स ले जाके कोरियन एम्बेसी में सबमिट करवा देने हैं और देन आपको कुछ वीक्स के बाद डिसीजन बता दिया जाता है कि आपका वीज़ा एक्सेप्ट हुआ है कि रिजेक्ट हुआ है। वैसे तो कोरिया का वीज़ा रेशो अच्छा है और आपका एम्बेसी की तरफ से इंटरव्यू भी कंडक्ट हो सकता है जिसमें आपसे नॉर्मल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि आपने कोरिया को क्यों चूज़ किया है। लास्टली स्टूडेंट्स का क्वेश्चन होता है कि अगर हम कोरिया जा रहे हैं तो हमारी मंथली क्या कॉस्ट ऑफ लिविंग आ सकती है। तो टोटली डिपेंड कर रहा होता है आपके लिविंग स्टैंडर्ड के ऊपर, पर जो आपकी कॉस्ट ऑफ लिविंग है वो eight hundred to thousand dollars per month तक आ सकती है। वो भी टोटली डिपेंड करता है आपके लिविंग स्टैंडर्ड पर, आप किस तरह का लाइफस्टाइल जीते हैं। अगर आप एक्सपेंसिव कहेंगे तो ऑब्वियसली आपका एक्सपेंस भी ज़्यादा आएगा। सो, ये थी हमारी आज की वीडियो। आई होप आपको इससे काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हासिल हुई होगी। मैंने अपनी तरफ से हर चीज़ को कवर किया है। स्टिल अगर मैंने कोई चीज़ मिस कर दी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम ज़रूर उसका रिप्लाई करेंगे। तो मिलते हैं इस तरह की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक मुझे दें इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।